डियारेस्परेंट मनुएकेडिमी के टेस्टरी स्लूशन वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है हीट ट्रांसपर और रेफ्रिजरेशन एन एर कंडिस्निंग का टेस्ट था आप लोगों ने टेस्ट अच्छा नहीं दिया है पता नहीं आपने पढ़ाई नहीं किया था फ्रिप्रेशन नहीं किया था माक्स अच्छे नहीं लायो आप लोग काफी सारे लोगों ने टेस्ट नहीं भी दिया है अगर आप टेस्ट के बारे में जानते थे और टेस्ट अपीर नहीं किया है फिर तो आप मासा अल्ला हो अब खुद को आप ले कि कितना सीरियोस हो या आप ही डिसाइड कर सकते हो खेर जिन लोगों ने टेस्ट दिया भी है उनका टेस्ट साटिस्फेक्टरी नहीं लगता है अब क्यों नहीं लगता है ये तो ज़्यादा आपको पता होगा बाकि जिन लोगों ने टेस्ट दिया है पढ़के दिया है अगर उनका क्वेश्टन गलत हुआ है तो ये शर्विशन उनके लिए है चैनल पे पहली बार आंए है तो ससक्राइब कर लीजी है यहाँ पे वीडियो की पीडियाफ आपको मिल जाएगी सफियर कर रहे हैं चाहें कहीं भी कर रहे हैं तो सेलेक्शन आपका जरूर होगा कुछ पर वरोसा रखे और कंटिनूटी मेंटेन करिए बाकी यह सारे डिटेल हैं यहां पर फिप्टीन तो इससे ज्यादा तो आपको चाहिए ही और वैसे भी वालों का सेलेक्शन नहीं होता ह है तो अगर आप यहां ही रहना चाहते हो जा लो तो फिर तो आपको ll लिखाई थोड़ा सा हार्ट्टी जाना है तो थोड़ा मैनत करना पड़ेगा अगर बार-बार आप एवरेज आ हो तो फिर आप देख लो कहीं ने कहीं आप से कुछ शॉटफॉल हो रहा है जिसको आपको इंप्रूब करने की ज़रूरत है यह कुछ मेरा डेटा है मैं यहां पर एवरेश 16-19 को मानता हूं वो डेटा कम को मानता है और सेलेक्शन सबका सेलेक्शन तो होता नहीं जितने लोग कर रहे हैं किसी भी हालत में आप पढ़के दे रहो कम पढ़के दे रहो वो सारे बहाने होते हैं खेर चलिए आगे यह कुछ डिटेल है जेंडर डिटेल आपका और बाकी एक टेगरी डिटेल है और यह आपका कौन से इक्जाम के प्रिपेशन कर रहे हैं बैसिकली चैनल की हम बात करे मिलेगा जैड़ा दोनों यहां पर ऑप्शन में हैं कि को लुड कॉलिंग प्रोड तुब करते हैं और जहां पर कूलिंग लूट व्लेक्शों कर रहा होता है वहां पर हम एक पेंशन वाल का यूज करते हैं क्योंकि यह थोड़ा automated होता है जो आपका refrigeration refrigerant का flow rate होता है उसको cooling load के हिसाब से यह बढ़ा या घटा सकता है तो आप domestic purpose में जहां पे भी देख लो capillator use होती है, यह simple होती है कुछ इस तरीके से नजर आती है कम पैसे में मिलती है और अपना काम भी हो जाता है अब load variation कहां पे हो रहा होगा आप ऐसा तो नहीं कि फ्रीज में आप जलती हुई कोई चीज डाल देते हो, कभी फिर निकाल लेते हो ऐसा तो नहीं है, कोई चीज डालोगे generally होगे आफ़गा, atmosphere पे होगा तो जो load capacity, सोरी जो cooling capacity होती है, cooling load होता है वो around around same रहता है ठीक है, हाँ, कई सारे applications यहां ऐसे होते हैं, जैसे manufacturing में हो गया, वहाँ पे आपको cooling capacity continuously बढ़ती घड़ती रहती है, इस पर the machine reuse की machine use हो रही है तो वहाँ पे cooling capacity जो cooling load है वो बढ़ जाएगा, नहीं use हो रही है, तो कम रहेगा उस case में हम expansion valve का use करते हैं तो ज़्यादा appropriate क्या है, यहां पे capillary tube है, next question है यह तो numerical है, और simple सा numerical है, as such कुछ इसमें करना नहीं है कहा गया है कि heat pump है इतना heat absorb कर लेता है और यह temperature आपको दिया गया है किस temperature के बीचे operate कर रहा है होता है, COP is quality होता है desire effect ठीक है, तो desire effect जो भी आप Q1, Q2 whatever that, जो भी requirement है, depend upon heat pump है, तो यहां पे Q1 आ जाएगा क्योंकि higher heat pump हम कहते है heat supply को जो temperature बढ़ा रहा है, उसको हम desire effect कहते हैं, तो यह Q1 हो जाएगा divided by W, यही मुझे लगता है आप लोगों confusion हुआ होगा कि उपर Q1 रखना है, Q2 रखना है heat pump कैसे काम करता है, आप सभी को पता ही होगा यह हमारा work supply है और यहां से हमने heat extract किया है और यह हमारा desired space है जहां पे हमको heat supply करना है जिसका temperature हमको बढ़ाना है ठीक है, तो यहां से कुछ over किया और इस तरीके से, तो यह desire effect होता है refrigeration रहेगा, तो यह desire effect रहेगा यह Q2 लेते हैं, ठीक है यह temperature आपका T1 होता है, यह temperature आपका T2 होता है simple is that तो अब Q1 की value क्या हो जाएगी Q1 की value हो जाएगी, आप energy equilibrium लगा लीजिए तो यह क्या हो जाएगा, Q1 Q2 प्लस W, यह Q1 के बराबर हो जाएगा तो इन दोनों को add कर दीजिए, तो यह हो जाएगा 30 divided by work कितना है, 10 तो यह value हो जाएगी 3 अब इसको तो गलत नहीं करना चाहिए था आप लोगों ने क्यों गलत किया है, don't know आईसी गलतिया करोगे, तो फिर एक्जाम में कैसे करोगे, at 100% relative humidity, the weight bulb temperature is, weight bulb temperature जब 100% relative humidity होती है, तो सारे जो temperature होते हैं, वो equal हो जाते हैं, कुछ ही इस तरीके से डाइग्राम भी आप लोगों ने draw कर रखा होगा ना, यह 100% relative humidity का हो गया, तो यह डाइवर्ण temperature हो गया, यह आपका, due point temperature हो गया, यह आपका इस तरीके की line, weight bulb temperature के होगी, जो enthalpy line के आपको कून साइड करती है, ठीक है, तो यह temperature सारे save होते हैं, तो option हो जाएगा, आपका A, equal to the due point temperature, next on psychometric chart, the weight bulb temperature line R, weight bulb temperature line क्या होती है, की, और यह जो drive bulb की होती है, वो कैसे होती है, vertical होती है, and uniformly spaced होती है, और जो आपका due point temperature की होती है, वो horizontal होती है, non uniformly spaced होती है, next जो आपका question है, when two refrigeration cycle are used in the series with two different refrigerants are known as, उसे हम क्या कहते हैं, cascade system कहते हैं, देखो cascade system जिसमें आपको temperature difference बहुत कम ज्यादा करना है, कि high temperature काफी ज्यादा हो, lower temperature काफी कम हो, उस case में आप तो multi stage बना लो, या तो cascade बना लो, multi stage का अपना कुछ constraint होता है, क्योंकि एक ही refrigerant घूम रहा होता है, तो जो critical temperature होता है, वो कहीं पर बहुत ज्यादा कम चाहिए, कहीं पर बहुत ज्यादा हाई चाहिए, जो temperature, तो critical temperature उसका कम होना चाहिए, काफी कम होना चाहिए, क्योंकि temperature variation बहुत ज्यादा है, तो ऐसा refrigerant ढूड़ना थोड़ा सा air recorded by the thermometer when bulb is covered by the cotton wick, उसे हम क्या कहते है, wet bulb temperature, क्योंकि वो air को saturate कर देता है, और उस time पर temperature वो measure करता है, ठीक है, question number seven है, which of the following is the limitation of multi-stage refrigeration system, जैसे मैंने पहले भी कहा कि temperature variation काफी ज्यादा होता है, तो critical temperature हाई होना चाहिए, freezing point low होना चाहिए, और जो lubricant होता है, चुकि same refrigerant flow हो र होते हैं, तो दोनों ये disadvantage होते हैं, इसलिए हम cascade को लेके आते हैं, क्योंकि उसमें different refrigerant हम use करते हैं, next question है, which of the following is not an application of cascade system, इसमें से कौन सा cascade system का application नहीं है, तो जो घर में आप use करते हो, simple refrigerator, जिसमें एक ही compressor होता है, एक ही refrigerant flow कर रहा होता है, हाँ, expansion valve के थू हम अलग-अलग के temperature maintain करते हैं, ठीक है, तो ये basically इसका use नहीं है, जहां पर temperature gradient बहुत ज़्यादा चाहिए होता है, वहां पर हम cascade का use करते हैं, nine है, multi evaporator system with the single compressor and pressure reducing valve, क्या होता है, क्या उसका COP बहुत ज़्यादा होता है, ऐसा नहीं है, कि single compression में उसका COP बहुत ज़्यादा हो गया, ऐसा कुछ नह लगते हैं, कि जो refrigeration effect होता है, वह आपको slightly ज़्यादा मिलेगा, तो option क्या हो जाएगा, आपका second हो जाएगा, हाला कि यहां पर losses भी ज़्यादा मिलेगा, losses ज़्यादा मिलेगा, क्यांकि valve ज़्यादा use करोगे, losses ज़्यादा मिलेगा, उस loss को compensate कौन करेगा, आपका compressor करेगा तो compressor को बर्ग ज़्यादा देना पड़ेगा, next जो का question है, 10 number, air circulated at the rate of 70 kg and to be heated, temperature आपको दिया गया है, calculate the heat input and the water mass flow rate for the air heater while having the water entering at, इतना इतना, तो यह आपको find out करना है कि कितना water requirement होगी, तो बस कुछ नहीं करना है, आपको energy balance होरी, energy balance कर देना है, energy balance करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको पहले q find out करना पड़ेगा, तो क्या होता है, mc delta t होता है, पहले बात कर रहे है, यह air की कितना है, mass saving c कितना होता है, 1.02 multiply, यह कितना हो जाएगा, 20, तो इस total को जब calculate करोगे, तो आप simple इसको रख लो, ऐसे यह दोनों इधार हो गया, तो यह हो जाएगा, 10, 2 multiply, 7, multiply 2, तो यह हो जाएगा, 14, यह जूल हो गया, आपके value आगई, क्योंकि, इसी को remove करना है, तो again formula लगा देते है, q is equal to, अब water के case में, mc delta t हो जाता है, ठीक है, यहाँ पे m आपको find out करना है, कितना heat remove करना है, यह हमको पत हो जाता है, आप four point exact value लेना है, तो भी ले सकते हो, बट उतना कुछ matter करता नहीं, तो four point two ले लेते है, temperature difference है, ten, तो 42 हो जाएगा, यह divide कर दोगे, 34 हो जाएगा, तो option हो जाएगा, आपका D, next job का question है, solar refrigeration work on the principle of vapor absorption, काफी सारे लोगों ने सही किया, आसान भी है, क्योंकि हम compression को absorption system में हटा देते हैं, और waste heat को utilize करते हैं, अब solar से energy आ रही है, तो उसको utilize कर लेते है, solar refrigeration पर मैंने एक detail video बनाया हुआ है, चाहिए, तो इसकी last में link कर दूँगा, आप उसको देख पाओगे, for winter air conditioning, the relative humidity should not be more than 40% से जादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि winter में हम करते क्या है winter में हम heating and humidification करते हैं, इसका ultra हम करते हैं summer में, summer में क्या करते हैं, cooling and dehumidification, तो summer में क्या होता है, humidity air की ज़्यादा होती, अब यहाँ एक सवाल भी है, आप मुझे बताना comment box में, कि summer में जो air humidity होती है, वो ज़्यादा क्यों होती है, और winter में कम क्यों होती है, ठीक है, और भानी भरता है ना बकेट में जो निकल रहा होता है कंडेंसिंग कॉयल से समर में वह आपको ज्यादा मिलेगा बाल्टी आपकी ज्यादा जल्दी भर जाएगी नेक्स जो क्वेश्चन है in cooling tower the heat is dissipated mainly by cooling tower में evaporation होता है आप सभी को पता है water evaporate करके हम क्या करते हैं वहाँ पे spray करके हम उसको cooling करते हैं नेक्स जो आपका a block of ice यह question थोड़ा सा energy balance पे है अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा fundamental लगाना है kinematics का भी और thermal का भी heat transfer का भी ठीक है और as such कुछ बहुत ज़्यादा खास नहीं है simple यहाँ पे भी energy balance ही है बट कम लोगों ने सही किया है question में आपको दिया गया है mass आपको दिया गया है और कहा गया है कि started with the speed, speed दिया गया है तो यहाँ से आपको क्या पता चल जाएगा kinetic energy यह कह रहे हैं कि यह पूरा घिस्ता हुआ रुक जाता है घिस्ता हुआ रुक जाता है मतलब यह total kinetic energy किसमें convert हो गई friction ने जो work किया उसमें convert हो गई अब friction का जो work होगा वही convert होगा heat में अब यहाँ पर एक चीज और mention किया गया है कि हम किसी भी heat को loss में consider नहीं कर रहे हैं मतलब friction से कह सकते हो कि जितना भी heat आई वो सारी heat जो आपका यह ice है उसको melt करने में चली गई तो हम simply लिख सकते हैं यहाँ पर कितना है 50 multiply 5 का square और यही heat आपको utilize किया गया है ice को melt करने में तो कितना ice melt होगी मान लेते हैं M होगी और melt होने के लिए latent heat of the fusion चाहिए तो latent heat of fusion आपको यहाँ पर दिया गया है very simple is that mass आपको find out करना है यहाँ पर calorie gram में दिया गया तो इसको आप convert कर लेना 4.2 का multiply कर दीजिए तो यहाँ पर mass into 100 multiply 4.2 is equal to 6 to 5 ठीक है तो यह कितना हो जाएगा 420 हो जाएगा तो M is equal to 6 to 5 divided by 4 20 तो answer आपको क्या आजाएगा 1.5 के आसपास आएगा 1.48 कुछ आसपास ठीक है तो आसान सा question था बट अगेन इसको भी कम लोगों ने सही किया है नेक्स जो question है आपका an ice cube is floating in the water kept in the glass अब ice tube है ice cube है sorry और यह आपकी glass है इसमें water बढ़ा हुआ है यहाँ पे कहीं वो float कर रहा है तो भाई यह चार तरप से water से surrounded होगा ना तो water में heat transfer कैसे होगा कन्वंचन के थुरू होगा ना कि कंडक्शन के थुरू होगा तो यहां पे पूछा आपसे क्या है the water in the glass get cooled majorly मतलब किस से Weavallly कौन सा heat transfer यहां पे हो रहा होगा the water in the glass get pulled वाटर क्यों कूल होगा क्योंकि ice क्या कर रहा होगा heat transfer कर रहा होगा heat absorb कर रहा होगा water से तो water से heat जो ice होगे वो एज्वार करेगी किसके थू करेगी भाई convection के थू करेगी very simple next question है आपका the insulation of electric wire should be कैसा होना चाहिए less होना चाहिए आप सभी को पता है wire होता है इसमें electricity flow कर रही होगी यहाँ से heat generation होगा heat generation होगा तो आप चाहोगे कि heat तेजी से बाहर निकले ऐसा तो नहीं चाहोगा कि heat यहीं पे store हो जाया और wire आपका melt हो जाया melt तो नहीं होगा खैर but soften हो ठीक है तो आप तो नहीं चाहोगा कि soften हो तो इसलिए जो insulation लगाया गया रहता है wire उसका दो purpose होता है एक purpose कि आपको electric shock ना लगे insulator होता है दूसरा purpose होता है उसका कि यहां से तेजी से heat transfer करे और insulator तेजी से heat transfer कब करेगा जब वो क्या होगा critical radius से कम रहेगा यह critical radius है यहां तक heat transfer बढ़ता है इसके बाद घटता है यह सब आप लोगों को पता है ठीक है तो यहां पे कम होना चाहिए कुछ लोगों ने गलत किया होगा वो साथ परपज इसका गलत सोच ले होगा उनको लगा होगा कि insulation का use हमेशा हम heat transfer rate घटाने के लिए करते हैं नहीं भाई कई सारा application है जहां पे हम इसका बढ़ाने के लिए यूज भी करते हैं वीच आप दा following is the case of steady state of heat transfer ये तो सबको सही करना चाहिए था steady state मतलब time के साथ variation नहीं होगा तो जब आप equilibrium में आ गए हो तो फिर का है का variation next question है thermal conductivity of the semiconductor क्या होता है increase होता है temperature बढ़ाओगे तो increase होगा movement बढ़ जाएगा यहीं पे conductor होगा तो decrease हो जाएगा next question है आपका two wall of the thickness a and 2a called pq ये कहा गया है और ये भी simple numerical है आपको formula लिख लेना है अगर थोड़ा सा confusion है तो तो यहाँ पे qp लिख लेता हूँ क्या होजाएगा k ये value दिया हुआ है तो kp और ये होजाएगा delta tp divided by a दिया गया है ना ये ये आपका qp का होगा qk का क्या होजाएगा qk का हम लिख लेते हैं qk q और ये dq by 2a ठीक है अब इनी दोनों का ratio पूछ रहा है ले देते हैं ratio यहाँ पे देखो kp is equal to 2k q लिखा है तो 2k q कर लेते हैं q q से cancel out हो जाएगा अब यहाँ पे देखो एक जो a वाला है ये a है और इसका 2a है तो ये हमने अल्लेडी लिखा हुआ है तो ये del t by a multiply ये 2a divided by del t बस दिया रखना ये p वाला है ये q वाला है ठीक है कह रहे हैं कि जो ये ये तो ये cancel out हो जाएगा तो अल्लेडी हमारे पास बचा हुआ है पर ये कह रहे हैं कि जो आपका temperature difference है वो proportional है आपके जो ठीकने से उसके मतलब क्या है कि ये dt रहेगा ये 2 dt रहेगा कि किसी के proportionate भी ये दिया गया है तो ये dt से dt cancel out हो जाएगा नीचे 2 रहेगा ये 2 से 2 cancel out हो जाएगा ये 2 बच गया है तो option हो जाएगा आपका 2 नेक्स question है आपका during steady state heat transport in the thin plate कैसा होता है linear होता है न अरे यही तो होता है यार ये होता है linear relation ठीक है आपको बताना है कि अगर in between heat generation हो रहा है तो ये relation कैसा होगा is the क्या होता है sum of the all resistance overall मतलब सारे resistance को सारे resistance मतलब क्या होते है conduction वाला और convection वाला ठीक है मैं थोड़ा fast discuss कर रहा हूं बट इसका मतलब ये नहीं कि मैं बताना नहीं चाहा रहा हूं जो चीज़े आसान है अपने पढ़ा है वो आपको आनी चाहिए next question है और temperature की value कितना दिया गया है आपका 20 और ये 100 तो ये कितना हो जाएगा 80 hopes होगा आप तेज़े से कर लोगे ये 0.2 हो जाएगा ये ये point से point cancel out हो जाएगा ये हो जाएगा 40 और ये हो जाएगा 5 तो 45 ये हो जाएगा 20 मतलब आपका answer हो जाएगा B next question है the dimensional number relevant to the transient heat conduction तो क्या होता है 4-year आपने biot और 4-year का नाम सुना होगा आपने वो formula भी देखा होगा transient heat conduction का formula आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा क्या होता है that is T minus T infinity divided by T naught minus T infinity ये इसको T I भी कहते हैं क्या होता है e to the power h a rho v rho v c p और ये होता है टाउ ये formula इस पूरे की value क्या होती है biot number into four-year number अब पूरा मैं derivation नहीं करा रहा हूँ तो खेर यहाँ पे four-year number है biot number हता तो वो भी होता है ठीक है कोई सा भी दे सकता है चुकि biot number बहुत frequently used होता है इसलिए वो answer में नहीं दिया गया है क्योंकि आपको पता होगा अलड़ी चलिए नेक्स जो question है आपका इफ नेसल्ट number is given to you corresponding to the renault and parental number is given to you the relevant stenton number ये बिल्कुल formula based question है आप सभी को पता है stenton number क्या होता है आपका national number हो जाएगा divided by renault number हो जाएगा multiply parental number हो जाएगा value सारी दिया गया है इसलाउट कर सकते हैं तो option हो जाएगा 10 next question है heat is lost from the 100 mm diameter steam pipe placed horizontally in the ambient at 50 degree if the national number is 100 and thermal conductivity is 0.3 then आप से पूछा है heat transfer coefficient again आपको सारी चीज़े दिया गया है कितना दिया गया है ये national number 100 HD by K तो H की value आपको find out करना है D की value 0.1, 0.3 point C दर cancel out जाएगा तरी दर multiply हो जाएगा तो H is equal to हो जाएगा 300 again ये सारा simple calculation था आप लोगोंने सही भी किया है in bio number the characteristic length क्या होते है volume divided by surface area area नहीं होते है cross section area surface area दो चीज़ आप लोगोंने पढ़ा होगा होप सो इंजिनिंग वाले इतना तो जानते ही होंगे कि दोनों में difference क्या होता है surface area and construction area में next question है the total radiation leaving a surface per unit time per unit area is called radio city ठीक है अब इसमें क्या confusion था कुछ लोगोंने गलत किया कुछ कापी लोगोंने गलत किया ये भी दे दिया है ठीक है देखो ये इसमें से कुछ reflection होगा ठीक है जितना इसकी reflectivity रहेगा हमारे surface की तो ये कितना हो जाएगा q of r हो जाएगा ठीक है और इसका कुछ emissive power तो होगा ना इसका कुछ emissive power होगा क्योंकि इस body का कुछ temperature होगा तो उसे ये कहते हैं ये emissive power ये वाला यार ये tk power 4 चुकि per unit area बात करें तो ये हट जाएगा ये रहेगा अगर black body रहेगी तो आपका ये भी हट जाएगा ठीक है तो ये दोनों add हो जाते हैं तो इसे हम कहते हैं radio city next question है the wave of radiation fall on the body कह रहा है 40% of radiation reflected ठीक है तो 0.4 reflect हो गया कोई बात नहीं आप सभी को पता है ना कि sigma आप जैसे भी लिखते हो sigma plus transmitivity plus reflectivity is called to one होता है total जो energy आएगी या तो reflect होगी या तो transmit होगी या तो absorb होगी इन तीनों में से कोई सी हो सकता है या तीनों हो सकता है या कोई 2 हो सकता है डिपेंड अपांद बॉड़ी बॉड़ी की नेचर पे डिपेंड करता है यहाँ पे कहा है 40% of radiation reflected ठीक है तो reflected वारा ले लेते हैं 40% reflected और current transmit point 3 है तो यह transmit हो गया point 3 अब आपको यह find out करना है तो यह one होता है तो इतना is equal to क्या हो जाएगा 0.3 तो यह क्या हो जाएगा इसका MSUT हो जाएगा यह अगर हम notation में यह थोड़ा वो तीजर उदर हो गया तो उससे कोई फरक ने करता है अब बस ध्यां रखना हाँ बिल्कुल इनका कुछ standard notation होता है पर यहाँ पे तो हम solve कर रहे हैं आप कुछ भी अजूम करके चल लो next है the value of the solar constant कभी कभी यह भी पूछता है आप तहां रखना तो value होती है 1.357 kilowatt per meter square next question है आपका MSUT of the perfectly black body one होगी न definitely MSUT क्या होती यह ratio होता है emissive power of the body divided by emissive power of black body क्योंकि यह भी black body बन गया तो दोनों का division one ही होगा तो option उद्याएगा आपका B इसी के साथ हमारी वीडियो खतम होती है चलिए मिलने के next वीडियो में तब तक के लिए all the best good luck